नमश्कार फरिदवाद एक बड़ी घटना से आपको अमने रूब रूब कराया था फरिदवाद सिकरोना के घटना है एक धाई साल की बच्ची के साथ रेप की घटना है और किस तरह से वारदात को अंजाम दे गया और सारी बात जानेंगे तो लड़की बड़ी वाली स्कूल से आई लड़की को लेके घट जा रही थी मतवल उसकी ममी काम कर रही थी तो बोली का कहता है कि ममी लड़की को ले जा रहा हूं तो लड़का मैं बैठा था तो बोला तूजा इस लाली को मैं खिला रहा हूं तो लाली को लेकर अंदर घु तो लड़की रोई है चिल लाई है प्रोस मेरे था हाँ जी एक घर का फैंसला दूसरा घर उसी का है तो उसकी मा बोली है लड़का इक क्या हो रहा है तो बोला है मम्मी कुछ नहीं लड़की को गुबड़ा फुला के देरा हूं फोड देरही है रो जा रही है अच्छा फिर उसके बाद लड़की रोई है तो भार दूसरी पडोसिन गई है उसके घर में कह यह क्या हो रहा है तो वो लड़की को लिया है रोती हुई को अब घर में मा आई है तो मा से कह रही है लड़की मम्मी खून ले कर रहा है राजने मारा है मम्मी खून ले कर रहा है तो देखा पर क्या हुआ तो सर उसके ब्लेडिंग हो रही थी और लड़की के काफी ब्लेडिंग अब तक चली है को ने तीन की नहीं कुल ड़ाई की है ड़ाई साल कि हाँ जी सर भी होस्पिटल लिया हाँ जी लड़का पकल लिया लड़का चोकी में बंद है कर जी आपको कब पता चला मेरे को मतबलो उसको तो जब इंद पता चल गया मैं तो कंपनी थी तो मेरे को तीन वजे पता चली पर कंपनी से नहीं सुटली हो पाती फिर मैं बनीद थी कि मिन की लड़की की भादेवेस्टि अपनी हो ती है इसलिए फिर मैं पांच बज़े आई थी हाँ जी से तो प्रिदवाद बड़ी घटना है इस तरह की घटना ही आप समझ सकते हैं कि कि तरह से कर दो जादा ना साल की देख रहे हैं अपनी लड़की की ढ़ाइश साल की उमर को आज़के लड़के की है चोदे पंद्रे के सोलह के बीची में पढ़ाई कर रहा है नोई किलास में पढ़ रहा है कि दबाद देख सकते हैं किस तरह से 20 साल की बच्ची के साथ लगातार पहले भी कुछ तेम पहले एक खबर हुई थी लेकिन इस मामले में जो बच्चा है जो रेप करने वाला है वो भी 14-15 साल का है और नौवीक अक्षाम पड़ता है तो शहर में लगातार इस तरह की सर्मना घटना होती जा रहे हैं घटती जा रही हैं लेकिन गटना ओपर लगाम लगाने ली कहीना कहीन सिक्षित करने की जूरत है बच्चों को भी इस तरह के संसकार देने की vrijdiltration